स्मार्टफोन से यूट्यूब वीडियो से किसी भी तरह के वीडियोस कैसे और किस एप्लीकेशन से फ्री में एडिट कर सकते हैं, वो भी बिना वाटरमार्क के आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जबकि ये वीडियो भी मैं स्मार्टफोन से ही शूट कर रहा हूँ
और स्मार्टफोन से एडिट भी कर रहा हूँ।
और इनफैक्ट ये जो सिनेमेटिक सीक्वेंस अभी आप देखने वाले हैं, ये भी मैंने VITA एप्लीकेशन के हेल्प से एडिट किया है। सो गाइस सबसे पहले VITA ऐप को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करने के बाद ओपन करने पर आपके सामने एडिट किए हुए प्रोजेक्ट्स और दूसरे साइड में टेम्पलेट का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आप काफ़ी easily portrait short videos create कर सकते हैं। सो सबसे पहले अपर राइट साइड में सेटिंग्स के आइकन के अंदर आपको वीडियो रेजोल्यूशन को 720p से 1080p कर लेना है फॉर बेटर वीडियो क्वालिटी। और यहाँ VITA ऐप के वाटरमार्क को ऑफ करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि टोटली फ्री है और इसके लिए आपको कोई भी प्रीमियम वर्जन की ज़रूरत नहीं है। और सिर्फ यही नहीं गाइस, VITA ऐप में जितने भी feature, option, tool, transition and effects आपको देखने को मिलते हैं वो सभी फ्री है, जिसे आप वन क्लिक में डाउनलोड कर सकते हैं। और ये मुझे काफ़ी जेन्युइन लगा इस ऐप का, क्योंकि और भी जितने Video Editing App है लाइक वाइवा वीडियो, जो कि एक चाइनीज़ Video Editing App है और इंडिया में 59 बैंड ऐप्स की लिस्ट में वाइवा वीडियो का भी नाम शामिल था, तो उनमें आपको वाटरमार्क हटाने से लेकर इफेक्ट्स तक में सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत होती है, तो वो सीन यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। और VITA ऐप एक non Chinese Video Editing App है, जिसमें सबसे पहले इस प्लस का आइकन पे क्लिक करके आप वीडियो फुटेज को सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन-कौन से क्लिप को आप साथ में लेकर एडिट करना चाहेंगे। देन सेलेक्ट करते ही एडिटिंग पैनल आपके सामने होगा, जिसमें सबसे पहले है वीडियो प्रीव्यू। देन आपका एडिटिंग टाइमलाइन है, जहां ऐड म्यूजिक का ऑप्शन दिखेगा आपको, जिस पर टैप करके आप बहुत सारे तरह के म्यूजिक ऐड कर सकते हैं, साउंड इफेक्ट्स ऐड कर सकते हैं जो आपको दूसरे Video Editing Apps में बाहर से डाउनलोड करके फिर अपने डिवाइस से ऐप में इंपोर्ट करना पड़ता है, तो वो यहाँ पहले से ही दिया गया है। अदरवाइज आप बाहर से नॉन कॉपीराइट म्यूजिक अपने डिवाइस में डाउनलोड करके भी इस ऐप में इंपोर्ट करके यूज़ कर सकते हैं कुछ इस तरह से। और इस तरह से ड्रैग एंड स्लाइड करके आप रिपोजिशन कर सकते हैं जहां भी आपको म्यूजिक चाहिए, उसकी कितनी वॉल्यूम चाहिए and all. Then music and video अपने ज़रूरत के हिसाब से इंपोर्ट करने के बाद आपको नीचे सारे टूल्स एंड ऑप्शंस दिखेंगे, जिसमें एडिट सबसे पहला और इंपॉर्टेंट टूल्स में से एक है, जिसके हेल्प से आप अपने रॉ वीडियोस में से कुछ एक्स्ट्रा या बेकार पार्ट कट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। देन स्पीड के हेल्प से कोई भी मूविंग फुटेज लाइक ये वाला फुटेज है, मैं इसे स्लो करके थोड़ा स्मूथ बनाना चाहता हूँ, तो इसे मैं 0.75x पे सेट कर दूंगा। देन सीन को ड्रामेटिक बनाने के लिए आप यहाँ से रिवर्स को भी ट्राई कर सकते हैं। देन रॉ वीडियोस को सेट करने से लेकर कट एंड स्लो फास्ट करने के बाद आप रेशियो सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे Instagram के लिए आपको फोर इस टू थ्री का वीडियो रेशियो का जरूरत होता है। देन यूट्यूब के लिए सिक्सटीन इस टू नाइन, तो nine is to sixteen portrait mode video platform से लेकर two point three five is to one तक का वीडियो रेशियो यहाँ पे अवेलेबल है। देन इफेक्ट्स के अंदर आपको काफ़ी सारे कमाल के वीडियो इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जिसे अप्लाई करके आपके वीडियोस में कुछ इस तरह के इफेक्ट्स या चेंजेस देखने को मिलेंगे, जिसमें से मेरा अभी का फेवरेट ये सिनेमा बार वाला इफेक्ट है, जिसे मैं पूरे प्रोजेक्ट में इस तरह से स्ट्रेच करके अप्लाई कर दूंगा जो आपके सिनेमेटिक वीडियोस में काफ़ी प्रोफेशनल लुक देती है, वरना इसके अंदर आपको बहुत सारे अलग अलग कैटेगरी वाइज इफेक्ट सेक्शन दिए गए हैं, जैसे frame, retro, motion, light particles and all. और सभी अगर मैं दिखाने गया तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। सो उसके बाद टेक्स्ट एंड स्टिकर का ऑप्शन है, जिसमें गाइस बहुत सारे मस्त मस्त standard fonts, styles and animations तक दिए गए हैं, जिन्हें आप काफ़ी आसानी से सेलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हैं और इस तरह से उन्हें एडजस्ट कर सकते हैं अपने प्रेफरेंस एंड वीडियो के हिसाब से। और फिर म्यूजिक का ऑप्शन है जो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, बट फिर भी मैं यहाँ से अभी कुछ ट्रांजिशन एंड वीडियो पार्ट्स में साउंड इफेक्ट्स डालूंगा उन्हें थोड़ा रियल दिखाने के लिए, या आप किसी भी वीडियो में से उनके भी म्यूजिक को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं इस वीडियो ऑप्शन के हेल्प से, जो कि एक बहुत ही यूजफुल फीचर है। ओके गाइस, देन फिल्टर के अंदर आपको बहुत सारे तरह के फिल्टर्स देखने को मिलते हैं, जिन्हें आप इस तरह से अप्लाई करके उनके इफेक्ट्स को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, या इस अप्लाई टू ऑल वाले ऑप्शन के हेल्प से वन क्लिक में अपने सभी वीडियोस पे ये इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हैं। और ये मुझे काफ़ी कन्वीनियंट फीचर लगा, वरना वन बाई वन अप्लाई करना काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है और थोड़ा इरिटेटिंग भी होता है। देन बैकग्राउंड वाले ऑप्शन के अंदर आप बैकग्राउंड को एडिट कर सकते हैं या ब्लर कर सकते हैं, या कोई इमेज या पैटर्न भी लगा सकते हैं जैसे आपको मीम्स पर देखने को मिलते हैं। एंड देन स्पीड के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है। तो उसके बाद स्केल के हेल्प से आप इस तरह से वीडियो को रिसाइज कर सकते हैं, ताकि जिस तरह के भी डिवाइस के लिए या प्लेटफॉर्म के लिए आप वीडियो डिलीवर करना चाहते हैं उनमें वो फिट हो, तो यहाँ से आप उन्हें जूम करके या जूम आउट करके अपने हिसाब से वीडियो को स्केल कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही ज़रूरी पार्ट होता है एक एंगेजिंग वीडियो का। देन रोटेट से तो आप जानते हैं कि वीडियो रोटेट हो जाएगा। तो लास्ट ऑप्शन ऑर्डर के बारे में बोलो तो इससे आप अपने मेन वीडियो क्लिप्स को अपने टाइमलाइन पे काफ़ी सिंपल एंड ईजी तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं। और वीडियो एडिट करने के बाद गाइज यहाँ से एक्सपोर्ट के आइकन पे क्लिक करके वीडियो प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे टाइम लगेगा वीडियो रेंडर होने में। और आप देख सकते हैं गाइस क्वालिटी बिल्कुल भी लॉस नहीं है वीडियो फुटेज की। और एडिट भी मैंने जस्ट ऐसी आपको इजीली दिखाने के लिए किया, वरना आप भी जानते हैं कि ये टोटली आपके पेशेंस एंड क्रिएटिविटी पे डिपेंड करती है कि आप कितने अच्छे वीडियो या फाइन वीडियो एडिट कर सकते हैं। और उसके लिए लगभग सारे टूल्स एंड ऑप्शंस आपको इस VITA Video Editing Apps में दिए गए हैं। बाकी अगर आप पोर्ट्रेट या शॉर्ट वीडियोस बनाना चाहते हैं या इतना मेहनत नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ से टेम्पलेट वाले ऑप्शन में आपको ढेर सारे अमेजिंग वीडियो टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, जहाँ से आपको यूज़ नाउ के बटन पर टैप करके इफेक्ट्स को डाउनलोड करना है और अपने वीडियोस को सिलेक्ट करना है। देन आपके वीडियोस में वो इफेक्ट्स या कट्स ऑटोमेटिकली लग जाएंगे, जिसे आप चाहे तो यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं। अपकमिंग Instagram रील्स या अदर फन वीडियो प्लेटफॉर्म्स के लिए काफ़ी यूजफुल फीचर है ये।
ओवरऑल VITA एक बहुत ही स्टेबल या easy to use video editing app है, जिसे हर कोई बड़े आराम से यूज़ कर सकता है। So that's very much it guys for today. Description में पहला लिंक आपको VITA एप्लीकेशन का मिल जाएगा, जिसे आप प्ले स्टोर से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो अगर पसंद आया तो भाई प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन एनेबल ज़रूर कर लेना, क्योंकि मैं स्मार्टफोन से रिलेटेड ऐसे यूजफुल वीडियोस लाता रहता हूँ। So this is me Suraj from sjDfreak and I will see you guys in the next phone.